Hello dear students, welcome to my channel PANWAR MATHS CLASSES. Today we study now chapters number 8 commercial mathematics में बेटा आज हम स्टडी करने जा रहे हैं एक इंटरेस्टेड टॉपिक जिसका नेम है Profit and Loss। बेटा सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे Profit and Loss से रिलेटेड कि Profit and Loss होता क्या है और हम इसे किस तरीके से फाइंड आउट करते हैं परसेंटेज ऑफ वैल्यू में। सबसे बेटा पहले Profit and Loss में इंट्रोडक्शंस। हमारा जो सेलिंग प्राइस होती है एंड कॉस्ट प्राइस क्या होती है बेटा? The price at which an article is purchase. जिस आर्टिकल को हम परचेज करने में जो प्राइसेस पे करते हैं वो बेटा उसकी कॉस्ट प्राइसेस होती है जिसको हम सीपी से डिनोटेट करते हैं। और यदि the price at which an article is sold is called of selling price, और जिसमें हम जितने रुपए में उसे सेल कर रहे हैं वो उसकी क्या होती है बेटा? Selling price denoted by S P. तो यहाँ पे एस पी का मतलब, एस का मतलब सेलिंग और पी का मतलब प्राइस, सी का मतलब कॉस्ट और पी का मतलब प्राइस। यदि बेटा सेलिंग प्राइस कॉस्ट प्राइस से ज्यादा होती है तो हमें क्या होता है उस समय? प्रॉफिट होता है। और यदि ये अपने सीपी से कॉस्ट प्राइस वैल्यू से कम हो तो उसका मतलब उस पर क्या होता है बेटा? लॉस। तो इसे फाइंड करने के अलग अलग फॉर्मूले होते हैं। जब हमें प्रॉफिट या गेन, मतलब प्रॉफिट को ही बेटा हम क्या कहते हैं? गेन कहते हैं। तो अर्थात सेलिंग प्राइस यदि सीपी से बेटा ग्रेटर देन होगी तो उस समय क्या होगा कि हम इस सेलिंग प्राइस में से कॉस्ट प्राइस को माइनस कर देंगे तो हमें प्रॉफिट जो भी हो रहा होगा वो हमें फाइंड आउट हो जाएगा। लेकिन यदि इसी में से हमें सीपी एसपी फाइंड करनी है और ये दोनों दो चीज़ दी हुई है इनमें से, तो हम इस तरीके से इन्हें ट्रांसमिशन कर सकते हैं। तो सेलिंग प्राइस का फॉर्मूला हो जाएगा profit plus selling cost price, और कॉस्ट प्राइस निकालने का फॉर्मूला हो जाएगा सेलिंग प्राइस माइनस प्रॉफिट। क्यों? क्योंकि ये जो माइनस का सीपी है ये इधर आके एडिट हो जाएगा, और यदि एसपी निकालना है तो ये इधर आ जाएगा, ये इधर में से इसमें से माइनस हो जाएगा। यदि परसेंट में निकालना होता है बेटा तो पहले उस अमाउंट को लिखते हैं जितना भी हमें उसमें प्रॉफिट हो रहा है, अपॉन में उसकी सीपी वैल्यू को लिखते हैं और इंटू में कितना लिख देते हैं बेटा? 100। तो ये इस तरीके से हम इसकी परसेंट वैल्यू को फाइंड कर लेते हैं। लेकिन यदि सेलिंग प्राइस कॉस्ट प्राइस से बेटा क्या है एटलीस्ट कम है, तो उस कंडीशन में क्या होगा? इंश्योर्ड हमें लॉस होगा, क्योंकि सेलिंग प्राइस कम है, अर्थात कोई आर्टिकल हम उससे कम सेल, कम रुपीज में सेल कर रहे हैं, तो दैट इज लॉस निकालने के लिए कॉस्ट प्राइस में से उसकी सेलिंग प्राइस को क्या कर देंगे बेटा? माइनस कर देंगे। और यदि हमें इसी तरह से सेलिंग प्राइस फाइंड करनी है तो कॉस्ट प्राइस में से लॉस को माइनस कर देंगे, और यदि कॉस्ट प्राइस फाइंड करनी है तो बेटा सेलिंग प्राइस में से सेलिंग प्राइस में लॉस को क्या कर देंगे? प्लस, और लॉस परसेंट सेम लॉस जितने का हुआ है अपॉन सीपी इंटू 100। लेकिन कुछ इसके स्टैंडर्ड फॉर्मूले होते हैं। यदि हमें सपोज करो कि किसी भी कॉस्ट प्राइस से उसके अदर आर्टिकल को निकालना है, उसके ओवरहेड निकालना है, तो इसके ये डिफरेंट फॉर्मूले हैं। सबसे पहले अभी मैंने आपको डिस्कस किया था जब प्रॉफिट होता है तो सेलिंग प्राइस में से कॉस्ट प्राइस को लेस देन करते हैं, तो इसी से ये रिजल्टेंट निकला। मान लीजिए आपको ये रिजल्टेंट है इसके लिए बेसिस से, तो इसी से रिलेटेड बेटा ये आपके मिनिमम 12 रिजल्टेंट हैं जो हमें लर्न करने हैं। पहले प्रॉफिट फाइंड करने का फॉर्मूला होता है कि सेलिंग प्राइस में से उसकी कॉस्ट प्राइस को माइनस कर देते हैं, और यदि हमें लॉस निकालना होता है तो कॉस्ट प्राइस में से सेलिंग प्राइस को माइनस करते हैं।
सेलिंग प्राइस यदि फाइंड करनी है तो प्रॉफिट में कॉस्ट प्राइस को क्या कर देंगे बेटा? प्लस और यदि हमें लॉस कंडीशन में निकालना है सेलिंग प्राइस तो उस कॉस्ट प्राइस में से हम लॉस को माइनस करके निकाल सकते हैं। ऐसे ही कॉस्ट प्राइस यदि हमें फाइंड करनी है तो सेलिंग प्राइस माइनस प्रॉफिट के इक्वल होता है। और यदि हमें कॉस्ट प्राइस फाइंड करनी है कब? जब हमें लॉस और एसपी दिया हुआ है तो हम उसे लॉस को उस एसपी में प्लस करते हैं। और ये परसेंटेज वैल्यू यदि लॉस या आपको प्रॉफिट परसेंट में निकालना है तो यदि प्रॉफिट परसेंट आता है that is जिसे हम गेन कहते हैं तो गेन परसेंट निकालना है तो गेन लिखेंगे अपॉन में सीपी इंटू हंड्रेड लिख देंगे, और लॉस परसेंट निकालना है तो loss upon CP into one hundred कर देंगे। ऐसे ही इनकी ये कुछ स्टैंडर्ड रिजल्टेंट होते हैं। सपोज़ करो यदि आपको कॉस्ट प्राइस दी हुई है और गेन परसेंट दिया हुआ है और आपको एसपी निकालनी है, तब एसपी is equal to जो होता है वो hundred plus gain percent upon hundred हो जाएगा, इंटू में क्या आ जाएगा उसका कॉस्ट प्राइस वैल्यू। और यदि आपको लॉस परसेंट दे रखा और कॉस्ट प्राइस दे रखी हो, तब एसपी निकालने का फॉर्मूला ये होता है hundred minus loss percent upon hundred into CP. Just उल्टा, ये जो सीपी की वैल्यू है इसको ये रहने दीजिए, ये इधर लाएँगे तो हंड्रेड इंटू में आ जाएगा और ये अपॉन में चला जाएगा, तो इसके दो रिजल्टेंट बन जाएँगे कॉस्ट प्राइस के लिए जब सेलिंग प्राइस या गेन या लॉस परसेंट में दिया हो। जब गेन दिया होगा तो hundred upon hundred plus gain percent into SP हो जाएगा, और जब लॉस होगा तो यहाँ पे माइनस के लॉस परसेंट आ जाएगा, तो कॉस्ट प्राइस बराबर hundred upon hundred minus loss percent into SP. तो ये ट्वेल्व के ट्वेल्व रिजल्टेंट सबसे पहले लर्न करने होते हैं, फिर इन्हीं के बेस से हमें क्वेश्चनों को सोल्व करना होता है।